ऐसे बहुत सारे लोग जो है, जो स्ट्रगल है उसको ऐसे फील करते हैं जैसे फेलियर है। बट असल में देखा तो जो स्ट्रगल है बहुत इंपॉर्टेंट होती है। स्ट्रगल आपकी सक्सेस को कंसोलिडेट करती है। स्ट्रगल जितना ज़्यादा होगा, उतनी ज़्यादा आपकी सक्सेस मजबूती से आपके पास में आएगी। तो मेरा कहना यह है कि जब भी आप स्ट्रगल के फ़ेज़ में हो, वो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिटी देती हैं, क्योंकि इंसान सक्सेसफुल होने के बाद में अपनी जो कमियाँ हैं, बारीकियाँ हैं, उसको नहीं पहचान पाता। लेकिन जो स्ट्रगल का टाइम होता है, उस वक्त वो अपनी कमियाँ, अपनी जो छोटी छोटी गलतियाँ हैं, उसको बहुत ही बारीकी से नज़र डालता है। तो कहीं ना कहीं आपको ये सोचने की ज़रूरत नहीं है कि यदि आप स्ट्रगलिंग फ़ेज़ में हैं मतलब ये बहुत बड़ा फेलियर है। एक्चुअली फेलियर जैसा वर्ड होता नहीं है, इसलिए focus more on the struggles. Struggles के दौरान जो चीज़ें आप बारीकियों से ध्यान दे पाते हैं अपनी कमियों के बारे में, उस पर ज़रूर ध्यान रखें। जितना ज़्यादा स्ट्रगल होगा, उतनी सक्सेस मजबूती से आपके पास में आएगी। So do not worry about that.